प्रधानमंत्री narendermodi की तरफ से Mann Ki Baat आज 108वीं बार की गई और 108वीं बार का ये एपिसोड अपने आप में बेहद खास रहा और ऐसा मैं नहीं कह रही बल्कि खुद प्रधानमंत्री narendermodi की तरफ से अपने Mann Ki Baat कार्यक्रम में इस बात का जिक्र किया गया। PMModi ने कहा कि हमारे देश में 108 नंबर का कितना महत्व है। उन्होंने कहा कि जब माला हम जपते हैं तो 108 मन के उस माला में होते हैं, 108 बार मंत्रों का जप किया जाता है, मंदिर की 108 सीढ़ियां, इसके अलावा 108 का बहुत ज़्यादा धर्म से जुड़ाव प्रधानमंत्री narendermodi की तरफ से बताया गया। फिटनेस पर जोर प्रधानमंत्री narendermodi ने दिया, कई फिटनेस एक्सपर्ट उनके साथ जुड़े, सेलिब्रिटीज जुड़े, अक्षय कुमार को भी आपने सुना होगा। प्रधानमंत्री narendermodi की तरफ से नए साल की शुभकामनाएं दी गई। देखिए, हर रविवार प्रधानमंत्री narendermodi हर महीने के आखिरी रविवार को Mann Ki Baat करते हैं और आज साल का आखिरी महीना, आखिरी दिन, आखिरी रविवार जब प्रधानमंत्री narendermodi ने 108वीं बार Mann Ki Baat की, उन्होंने देशवासियों को संबोधित किया, राम मंदिर का जिक्र उन्होंने किया, साथ ही साथ नए साल की बधाई भी प्रधानमंत्री narendermodi की तरफ से दी गई। तो ये एपिसोड बेहद खास अपने आप में रहा जिसमें प्रधानमंत्री narendermodi की तरफ से एआई का जिक्र किया, इस पूरे साल में देश की क्या उपलब्धियां रही इसका भी जिक्र प्रधानमंत्री narendermodi की तरफ से किया गया। PMModi ने बताया कि इस साल किस तरह से आत्मनिर्भर भारत बना है, लोकल फॉर वोकल पर किस तरह से जोर देशवासियों ने दिया है, दिवाली पे जो कारोबार हुआ लोकल फॉर वोकल का, उसका जिक्र PMModi ने किया और उसकी प्रशंसा भी की। न्यूज रूम में मेरे साथ मेरे कई सारे कोलीग्स हैं, उनसे हम पूछते हैं। विभूति जी, आपने सुनी आज Mann Ki Baat प्रधानमंत्री जी?
जी सुनी है और आज की जो Mann Ki Baat है वो बेहद खास है। कई तरहों के विषय पे वो बात करते रहते हैं। तो ये खास बात ये है कि PMModi सिर्फ विकास के लिए नहीं जाने जाते हैं। अगर मेरा विचार आप सुने तो देश के बड़े मोटिवेटर भी हैं वो। लोगों का उत्साह बढ़ाते हैं, लोगों को जीवन जीना भी कहीं ना कहीं से सिखाने की कोशिश करते हैं। आज की जो Mann Ki Baat है वो ख़ास करके स्वास्थ्य पे जो उन्होंने बात की है, और स्वास्थ्य में भी मानसिक स्वास्थ्य, तो कई तरह के लोग लोग जो हमारे समाज में, देश में प्रसिद्ध हैं, जग्गी वासुदेव जी, विश्वनाथन आनंद जी, अक्षय कुमार, हरमनप्रीत कौर, तो सबने बताया कि उनके फिटनेस का क्या राज है, क्या करना चाहिए, अच्छी नींद और सही डाइट, और मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी है कि आप एक पेशेंस रखें और धैर्य रखें, तो सारी बातें कहीं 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 और, और, और इसके अलावा पीएम ने भाषाओं को लेकर के कितनी अच्छी बात कही, गढ़वा का उदाहरण दिया कि वहाँ पे कैसे लोगों को, जो बच्चे थे पढ़ने में दिक्कत थी उनको अंग्रेजी में, तो शायद कुड़ुक भाषा है, 300 बच्चे वहाँ पे पढ़ रहे हैं गढ़वा के स्कूल में, तो जुड़ता गया, ये श्रृंखला बढ़ती जाएगी। और इसके अलावा उन्होंने ये बताया और ये कहा भी कि काशी में कैसे एआई के माध्यम से कैसे उनकी भाषा का तुरंत ट्रांसलेशन हुआ और लोगों ने सुना। ये हिंदी में बोले, तमिल में, तो उन्होंने कहा कि जो हमारे युवा हैं उनको भी देश में इस तरह के काम करने चाहिए, नए नए प्रयोग करने चाहिए कि आने वाले समय में रियल टाइम में अगर किसी भाषा का अनुवाद होता है तो वो देश के लिए बड़ा ही कमाल का होगा और फिर वो एक, एक चमत्कार ही होगा।
बिल्कुल, तमिल संगमम में हाल ही में प्रधानमंत्री narendermodi ने जो उसका दूसरा संस्करण है उसका उद्घाटन किया था और उसमें एआई तकनीक का जिस तरह से इस्तेमाल किया गया था उस पर भी प्रधानमंत्री narendermodi ने अपनी बात रखी। मेरे साथ रविंद्र जी भी हैं। रविंद्र जी, आपने सुनी Mann Ki Baat, आपको क्या सबसे अच्छा लगा? आज मेंटल फिटनेस पर बहुत ज्यादा जोर दिया गया।
देखिए अंजलि जी, मेरे को जो सबसे खास बात लगी, एक तो इंटेलिजेंट जो उन्होंने एआई की जो बात करी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात की, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। उसमें प्रधानमंत्री मोदी ने एक तो उसकी इम्पोर्टेंस को बताया, दूसरा उन्होंने एक जानकारी दी कि जब वो तमिल संगम में जब तमिल लोगों से बात कर रहे थे तो वो हिंदी में बोल रहे थे और उनकी जो, जो हिंदी है उसे इंटर जो इंटरप्रेशन जो थी वो एक एआई डिवाइस कर रहा था और उन्हें तमिल में वो बातें जारी थी। तो उन्होंने ये बताया कि भाषा में एआई का इस्तेमाल करके, यानी कि जब हम कम्युनिकेशन करें तो उसमें जो दूसरी भाषा समझने वाले लोग हैं उन्हें अपनी बात अगर समझानी हो तो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि हमें वो भाषा अब सीखनी पड़े, वो एक एआई डिवाइस के माध्यम से वो पॉसिबिलिटी हो सकती है और एक माध्यम बातचीत का वो उससे आगे बढ़ सकता है। इसके अलावा मेंटल फिटनेस पर बात करी, फिटनेस पर बात की और जैसे प्रधानमंत्री मोदी हर बार अपनी Mann Ki Baat में क्रांतिकारियों की बात करते हैं तो उन्होंने तमिलनाडु की एक क्रांतिकारी का भी जिक्र किया, उनका नाम अभी माफ़ कीजिए मेरे दिमाग से निकल रहा है, तो उन्होंने उस क्रांतिकारी का भी जिक्र किया जो बेहद चौंकाने वाला और बहुत अच्छी एक जानकारी पीएम narendermodi साहब ने दी।
बिल्कुल, प्रधानमंत्री narendermodi देखिए जब भी Mann Ki Baat अपनी करते हैं, आज 108वां एपिसोड था, तो अलग-अलग मुद्दों का जिक्र करते हैं, अलग-अलग लोगों की जो राय उन्हें मिलती है उसका जिक्र वो करते हैं, जो लोगों के साथ उनकी बातचीत होती है, जो एडवाइसेज उन्हें मिलती हैं उस पर भी प्रधानमंत्री narendermodi जोर देते हैं। और प्रधानमंत्री ने खुद कहा कि आज जब 108वां एपिसोड था तो वो खुद बहुत ज़्यादा कनेक्ट महसूस कर रहे थे। संदीप जी भी मेरे साथ हैं। संदीप जी, प्रधानमंत्री ने मेंटल फिटनेस पर आज जोर दिया और जो एक्सपर्ट्स जुड़े थे, जो सेलेब जुड़े थे, उन्होंने कहा कि नींद कितना ज़रूरी है, 7 से 8 घंटे की, खान पान अच्छा कितना ज़रूरी है।
निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री मोदी ने वही बातें कही जो आज के समय के अनुकूल है। आज जिस हिसाब से लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं, लोगों को टेंशन होती है, लोग यहाँ तक कि कई लोग तो डिप्रेशन में आकर आत्महत्या भी कर पा कर, कर ले रहे हैं। लोगों में थकावट है, काम का प्रेशर है, पैसे की तंगी है, बहुत सारी समस्याएं लोगों में है, जिस उससे निजात पाने के लिए PMModi ने तरह तरह की बातें बताई। मेंटल स्ट्रेस को कैसे दूर किया जाए, आप ज़्यादा से अच्छे कितनी देर आदमी को सोना चाहिए और अच्छी नींद के लिए कितना समय सोना चाहिए, कैसे सोना चाहिए, ये सारी बातें तो कही। सबसे बड़ी बात है कि आज भी मोदी ने वही बातें कही कि जो जनता सुननी चाहती है, जो, जो लोगों को पसंद है। मेरा ये, इसके अलावा मैं एक बात जोड़ना चाहूँगा इसमें कि मोदी जी की बातें भले ही साल की आखिरी बातें हो, लेकिन मुझे मेरे दिमाग में तो तमाम चीज़ें उनकी ऐसी ऐसी यादें आ रही है। इससे लगता है कि उन्होंने पूरे साल भर में लोगों को पूरी तरह से फिट कर दिया, लोगों में पूरे जोश भर दी, चाहे वो एग्जाम देने वाले छात्र हो, चाहे वो खिलाड़ी हो, चाहे युवा पीढ़ी हो, सबके लिए मोदी अपने Mann Ki Baat में कुछ ना कुछ कहते हैं और उसका फायदा युवाओं को हो रहा है, हम सबको हो रहा है।
बिल्कुल, दानिश भी है मेरे साथ। दानिश, पूरे साल की जो उपलब्धियां हैं आज आखिरी Mann Ki Baat में प्रधानमंत्री narendermodi ने गिनवाई। जी जी ट्वेंटी का उन्होंने जिक्र किया, अलग-अलग ऐसे खास मौकों का उन्होंने जिक्र किया,
सबसे पहले मैं ज़िक्र इस बात का करना चाहूँगा कि Mann Ki Baat का सबसे अच्छा जो अब तक लगा है वो गैर राजनीतिक विवाद रहा है। बगैर किसी राजनीति के हर मुद्दे को, हर इश्यूज़ को, उस इश्यूज़ को जैसे कि स्वच्छ भारत मिशन हो, महिलाओं के अधिकार की बात हो, बच्चों के सशक्तिकरण की बात हो, क्षेत्रीय इलाकाओं के वीमन रिजर्वेशन, वही मैंने कहा कि महिलाओं के अधिकार की बात हो, हर एक और साथ साथ भाषाई इलाकों पर किस किस तरीके उसको प्रमोट किया जाए, साथ ही अलग अलग ज़िलों में जो चीज़ें बनती हैं उसको कैसे विदेशों में बेचा जाए, उसको कैसे आगे बढ़ाया जाए, इन सारे इश्यूज़ पे जिस तरीके से चर्चा करते हैं वो वाकई काबिल तारीफ़ है और उम्मीद है कि इसी तरीके से होती रहेगी और जिससे राष्ट्र के निर्माण में लोगों का इसी तरीके से योगदान बढ़ता रहेगा।
वुमेन रिजर्वेशन बिल का भी उन्होंने बिल्कुल, देखिए 108वां आज एपिसोड प्रधानमंत्री narendermodi की Mann Ki Baat का रहा, जिसमें PMModi की तरफ से कई बातों का जिक्र किया गया। आज आखिरी दिन है चूंकि साल का, कल से नव नववर्ष की शुरुआत भी हो जाएगी, तो नए साल की बधाई और शुभकामनाएं भी PMModi ने दी। उन्होंने कहा कि अगले साल जब जनवरी के आखिरी रविवार को वो नई बात करेंगे, अपने Mann Ki Baat करेंगे, तो उस वक्त भी कई अलग-अलग मुद्दों पर उनकी तरफ से अपनी जो बातें हैं वो रखी जाएंगी।